जब भी मैं घर से बाहर जाती हूँ तो मैं कोशिश करती हूँ कि मैं अपना मेकअप का सामान बहुत कम लेकर जाऊँ और मेरी जो स्किन है नेचुरल तरीके से ग्लो करे, साथ में मुझे हैवी मेकअप करने की बिल्कुल भी ज़रूरत ना पड़े। तो अभी आप मेरा चेहरा देख सकते हो कितना ज़्यादा ग्लो कर रहा है। तो मैंने अभी एक स्क्रब अपने चेहरे पे किया है। स्क्रब करने के बाद जैसे ही मैंने उसे हटाया, मेरी स्किन एकदम शीशे जैसी चमकने लगी। अगर आप भी देखना चाहते हो कि ये स्क्रब मैंने किस तरीके से बनाया और इसे लगाने का सही तरीका क्या है तो वीडियो को पूरा देखना। साथ में वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। इसके लिए आपको एक बाउल में लेना है एक चम्मच कॉफ़ी पाउडर, साथ में एक चम्मच आपको लेना है शुगर पाउडर और एक चम्मच ही आपको इसके अंदर डालना है कोकोनट ऑयल। अगर कोकोनट ऑयल आपकी स्किन को सूट नहीं करता है तो इसकी जगह आप कोई दूसरा ऑयल भी ले सकते हो। उसके बाद मैंने इसमें डाला है एक चम्मच भर के गुलाब जल, जो हमारी स्किन को टाइट करने में हमारी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है। इन सारी चीज़ों को आपको आपस में अच्छे से मिक्स करना है, मिलाना है। अब देखिए जो मेरा स्क्रब है यहाँ पे बनके तैयार हो चुका है। अब मैं आपको बताती हूँ इसे चेहरे पे लगाने का सही तरीका क्या है। उससे पहले अगर आप लोग फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे आए हो तो चैनल को कर लेना सब्सक्राइब और वीडियो को कर देना लाइक। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले आपको क्या करना है, ये जो स्क्रब है इसे लेकर आपको अपने पूरे चेहरे पे अच्छे से लगाना है। पहले मैं इसे एक पैक की तरह अपने पूरे चेहरे पे लगा रही हूँ। जब ये पूरी तरीके से मेरे चेहरे पे लग जाएगा उसके बाद हल्के हल्के हाथों से और सर्कुलर मोशन में मैं अपने पूरे चेहरे की मसाज करूँगी। जैसे जैसे मैं मसाज करूँगी मेरी जो डेड स्किन है, एकदम डल स्किन है, वो पूरी तरीके से क्लीन हो जाएगी। मेरी स्किन के अंदर जितनी भी गंदगी जमा हुई है वो पूरी तरीके से साफ़ हो जाएगी। अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है तो आपके चेहरे पे बहुत ही अच्छी चमक भी आएगी। स्क्रब करने का सही तरीका होता है सर्कुलर मोशन में अपने चेहरे की मसाज करना। उसके साथ में स्क्रब हमें कितना करना चाहिए, स्क्रब करने स्क्रब करने की जो टाइमिंग होती है सिर्फ दो मिनट की होती है। दो मिनट से ज़्यादा स्क्रब आपको अपने चेहरे पे नहीं करना चाहिए और हफ्ते में दो दिन ही स्क्रब करना काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। अगर आप इससे ज़्यादा अपने चेहरे पे स्क्रब करोगे तो आपकी जो स्किन है वो डल होने लगेगी। तो आपको सिर्फ हफ्ते में दो दिन स्क्रब करना है। तो ये देखिए मैंने इसे पूरे चेहरे पे लगा लिया। अब मैं हल्के हल्के हाथों से अपने पूरे चेहरे की मसाज करूंगी। ये जो स्क्रब है, जब भी आप घर से बाहर जाया करें, जो मैंने शुगर पाउडर और कॉफ़ी पाउडर दोनों की मात्रा एक एक चम्मच लिए, आपको दोनों की जो क्वांटिटी है इक्वल रखनी है और आप इन दोनों को मिला के किसी भी खाली डिब्बे में भर के रख सकते हो। और जब भी आप बाहर जाएं इन दोनों चीज़ों को लेके जाएं। बाहर जाने के बाद अगर आपके पास में कोकोनट ऑयल है या फिर जो आपकी स्किन को ऑयल सूट करता है उसकी एक चम्मच भर के इसके अंदर डाल दीजिए और साथ में गुलाब जल डाल दीजिए। मिला के आप कहीं पर भी ये स्क्रब कर सकते हो और इसे करना बहुत ही आसान है। साथ में इसे कैरी करना भी बहुत ही आसान है। तो मैं जब भी घर से बाहर जाती हूँ ये स्क्रब बना के अपने साथ में ज़रूर लेके जाती हूँ। मुझे इससे काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलती है और मुझे हैवी मेकअप करने की भी बिल्कुल ज़रूरत नहीं पड़ती। तो है ना कमाल का स्क्रब, आप लोग इसे ज़रूर ट्राई करना। तो देखिए यहाँ पे पूरे चेहरे पे मैंने दो मिनट के लिए मसाज की। अब मैं स्पून की सहायता से ये जो लगा हुआ है कॉफ़ी पाउडर का, चीनी का, इन सब का जो स्क्रब लगा हुआ है इसे मैं हटाती हूँ और आपको रिजल्ट दिखाती हूँ। देख रहे हो ना, स्किन मेरी कितनी ज़्यादा ग्लो कर रही है। आपकी स्किन भी बिल्कुल इसी तरीके से ग्लो करेगी, एकदम नेचुरल तरीके से आपके चेहरे पे चमक आएगी। जैसे जैसे मैंने पैक को हटाया मेरा दिल एकदम से खुश हो गया। तो अगर आप हैवी मेकअप करना नहीं चाहते, और ये तो सीज़न ही ऐसा है, अभी जो ये सीज़न चल रहा है ये कुछ ऐसा है कि इसमें हमें बहुत ज़्यादा चिपचिपाहट हो जाती है, बहुत ज़्यादा उमस टाइप में होती है और हैवी मेकअप करने की तो बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ती। तो ये स्क्रब आपके बहुत ज़्यादा काम आएगा। इसमें अगर आप लाइट मेकअप भी करोगे तब भी आपकी जो स्किन है काफ़ी ज़्यादा ग्लो करेगी। तो ये देखिए, कॉटन का हैंकी लेके और नॉर्मल पानी लेके मैंने अपने पूरे चेहरे को कर लिया है अच्छे से क्लीन। चेहरा क्लीन करने के बाद अभी मैं आपको अपना ग्लो दिखाऊंगी। इसके बाद आपको एक पैक और अपने चेहरे पे लगाना है, उसे भी ले जाना मैं कभी भी नहीं भूलती, क्योंकि जब हम घर से बाहर जाते हैं तो हम कोशिश करते हैं कि कम से कम सामान हम लोग लेके जाएं, और मैं भी ऐसा ही करती हूँ। जो मेरी ज़रूरत की चीज़ें होती हैं उन्हें मैं लेकर जाती हूँ, लेकिन बाहर रह के भी मैं अपनी स्किन को काफ़ी ज़्यादा ग्लोइंग बना के रखती हूँ। बस ये सिंपल से स्टेप्स हैं जिनको मैं फॉलो करती हूँ। तो ये देखिए, जैसे ही मैंने स्क्रब को हटा लिया, पूरी तरीके से चेहरे को साफ़ कर लिया पानी से, और चेहरे की चमक आप देख सकते हो कितना अच्छा निखार चेहरे पे आया है, ठीक है ना। तो ये तो हो गया हमारा स्क्रब। अब हम बढ़ते हैं आगे। अब आपको बनाना है एक फेस पैक। ये पैक बनाने के लिए आपको लेना है एक बाउल, उसके अंदर आपको डालना है दो से तीन चम्मच भर के फ्रेंच ग्रीन क्ले पाउडर। ये मैंने Alps Goodness का लिया है। इसमें मैंने डाला है गुलाब जल। गुलाब जल की सहायता से मैं इसका एक स्मूथ पेस्ट तैयार करूँगी। देखिए, जब भी मैं घर से बाहर जाती हूँ तो मेरी यही कोशिश होती है कि जितना हो सके मैं कम सामान लेकर जाऊँ, और जब मैं घर में रहती हूँ तो बहुत सारी डीआईवाई कर करके मैं अपने चेहरे पे लगाती हूँ और आप सभी के साथ भी शेयर करती हूँ। लेकिन घर से बाहर रहना और वहाँ पे सारी चीज़ों को इकट्ठा करना डीआईवाई बनाने के लिए तो ये पॉसिबल नहीं होता, क्योंकि सारी चीज़ें बाहर नहीं मिल सकती है ना। तो ऐसे में आपकी यही प्रोडक्ट काम आएगा जैसे मेरे आता है। तो इसमें क्या करती हूँ, जब भी घर से बाहर जाती हूँ तो इसका पैकेट अपने पर्स में डालकर ज़रूर ले जाती हूँ। इसे बनाकर लगाना मुझे सबसे आसान लगता है। तो यहाँ पे जो मैंने फ्रेंच ग्रीन क्ले पाउडर लिया है, ये मैंने Alps Goodness का लिया है। ये हंड्रेड परसेंट प्योर और नेचुरल है। उसके साथ में chemical free, pesticide free, preservative free और ये डायरेक्ट फ्रांस से इम्पोर्ट होता है। ये जो ग्रीन क्ले पाउडर है, स्किन से डेड सेल्स जो होते हैं उन्हें रिमूव करने में हमारी हेल्प करता है। उसके साथ में जो ब्लेमिशेज हो जाती हैं चेहरे पर उनको भी कम करने में हेल्प करता है, और अगर आपके ओपन पोर्स हैं तो उनको भी टाइट करने में ये काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है। मतलब जो हमारे पोर्स होते हैं ना, उनको ये टाइट करने में मदद करता है। तो ये जो पैक था बनके तैयार हो चुका है। इसे लेकर मैंने अपने पूरे चेहरे पे आसान तरीके से लगा लिया है। आप इसे लेकर पूरे चेहरे पे अच्छे से अप्लाई करें।
और पूरे चेहरे को कवर कर लीजिए, अपनी गर्दन पे भी लगा लीजिए। अच्छे से लगाने के बाद आप इस पैक को कम से कम पंद्रह से बीस मिनट के लिए लगाकर छोड़ दीजिए। आपको इसे लगा के या तो एसी में बैठना होगा या आपको पंखे में बैठना होगा, क्योंकि अगर आप गर्मी में बैठे रहोगे तो पसीनों की वजह से जो आपका पैक है वो ड्राई नहीं होगा। पैक मेरा पूरी तरीके से ड्राई हो गया था। उसके बाद मैंने नॉर्मल पानी लिया, कॉटन का हैंकी लिया, पूरे चेहरे को साफ कर लिया। Buy one get one sale on third and fourth August. अगर आप भी ये प्रोडक्ट लेना चाहते हो तो इसका लिंक आपको मिल जाएगा नीचे डिस्क्रिप्शन में, तो वहाँ से आप इसे बाय कर सकते हो। तो पैक लगाने के बाद चेहरे को पानी से धोने के बाद लास्ट में मैंने लिए थोड़ी सी sunscreen. इसे लेकर मैंने अपने पूरे चेहरे पे डॉट डॉट करके लगाया। लगाने के बाद अच्छे से अप्लाई किया। इसके बाद मैं लगाऊंगी हल्की सी लिपस्टिक, काजल और अपने बालों में कॉम करूंगी। जो ड्रेस मुझे पहननी है वही ड्रेस पहनूंगी और मुझे बिल्कुल भी हैवी मेकअप करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब मैं आपको वो सीक्रेट बताने के लिए जा रही हूँ जिसे मैं रेगुलर अपनी डाइट में लेती हूँ। तो देखिए, मैं सुबह जब सो के उठती हूँ ना तो खाली पेट में सबसे पहले क्या लेती हूँ, एक कप लेती हूँ मैं हल्का गुनगुना पानी, उसमें मैं एक चम्मच भर के डालती हूँ आंवला जूस। इसे मिला के और सिप सिप करके रोज़ाना मैं खाली पेट पीती हूँ। इसके आधे घंटे के बाद मैं अपना ब्रेकफास्ट करती हूँ, जो चाय वगैरह के साथ कुछ भी ले लेती हूँ। तो यही है मेरी glowing skin का राज, आप इसे ज़रूर फॉलो करें, आपको इससे काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी। तो दोस्तों, कैसी लगी आज की वीडियो बताना कमेंट्स करके। मिलते हैं कल। वीडियो पसंद आई है वीडियो को लाइक करके जाना। Bye bye, take care.